Scopes after D pharma, यानी कि D pharma करने के बाद हम अपना करियर कहां कहां पर सेट कर सकते हैं, हम कहां कहां पर जॉब्स कर सकते हैं, प्राइवेट जॉब्स कौन सी हैं, गवर्नमेंट जॉब्स कौन सी हैं और इंडस्ट्री में किस तरीके की जॉब होती है, क्या मैं आगे और पढ़ सकता हूं या फिर आगे जाकर के मैं जो है एकेडमिक्स में जॉब कर सकता हूं या नहीं। इसी तरीके के सवाल सताते हैं, चाहे आप D pharma कर रहे हैं या D pharma पास आउट हो चुके हैं, मन में यही सवाल रहता है कि scopes after D pharma, scope क्या है, दायरा क्या है D pharma करने के बाद। Hello everyone, welcome back to Pharmacy India Live. आज के इस सेशन में मैं आपको बताने वाला हूं कि हम D pharma करने के बाद अपना जो है करियर कहां कहां पर सेट कर सकते हैं, यानी कि स्कोप जिसे आप हिंदी में दायरा कहते हैं। D pharma करने के बाद आप किस किस डिपार्टमेंट में कौन कौन सी फील्ड्स में जॉब कर सकते हैं, उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। अगर हम बात करें D pharma करने के बाद हमारे क्या स्कोप्स बचते हैं, तो आपके सामने आता है फार्मासिस्ट। आप फार्मासिस्ट बन सकते हैं, चाहे किसी government hospital में हो या आप किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में हो, वहां पर आप जो है बेसिकली जॉब कर सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट आप कर सकते हैं बिजनेस। बिजनेस में आप जो है मेडिकल स्टोर खोल सकते हैं या आप जो है बेसिकली कोई फैक्ट्री चला सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग की, प्रोडक्शन की, या फिर आप जो है बेसिकली ड्रग डिस्ट्रीब्यूटरशिप ले सकते हैं, ठीक है, जिसमें हम कहते हैं कि हम जो है बेसिकली क्या बन जाते हैं, होलसेलर बन जाते हैं। तो ये जो है बेसिकली आप बिजनेस के अंदर कर सकते हैं। साथ ही साथ आप जो है हायर एजुकेशन ले सकते हैं, ठीक है। आगे हम बात करेंगे वीडियो में कि हायर एजुकेशन और क्या-क्या हो सकती है D pharma करने के बाद। आप आगे अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं अगर पढ़ना चाहते हैं। साथ ही साथ आप जो है कॉर्पोरेट सेक्टर में भी जॉब कर सकते हैं। कॉर्पोरेट सेक्टर में कौन-कौन सी फील्ड्स है उसके बारे में भी आगे हम वीडियो में बात करेंगे। साथ ही साथ आप इंडस्ट्री के अंदर जो है बेसिकली जॉब कर सकते हैं, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में, मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट में या क्यूए क्यूसी डिपार्टमेंट में, और इसी तरीके से आप जो है एकेडमिक्स में भी अपना करियर बना सकते हैं। तो ये आपके पास करियर अपॉर्चुनिटीज है, स्कोप्स हैं D pharma करने के बाद, जिनमें आप अपना करियर सेट कर सकते हैं, अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं। अब मैं आपको एक-एक करके बताता हूं कि इनके अंदर और हम बेसिकली अपने आप को कैसे सेट कर सकते हैं, कि इनके अंदर आगे फर्दर इनका जो है बेसिकली एक तरीके से किस किस डिपार्टमेंट में किस तरीके की जॉब कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फार्मासिस्ट की। तो फार्मासिस्ट के अंदर आपकी चार कैटेगरीज आती हैं, जिसमें सबसे पहला आता है government hospital, यानी कि सरकारी अस्पताल, इसके अंदर आप जॉब कर सकते हैं। दूसरा आपके पास आता है प्राइवेट हॉस्पिटल्स, यानी कि गैर सरकारी अस्पताल। तीसरा आपके पास आ जाता है सेमी गवर्नमेंट, मतलब कि वो जो है बेसिकली पूरे पूरे सरकारी कॉलेजेस सरकारी अस्पताल नहीं होते हैं, थोड़ा बहुत उनके अंदर जो है बेसिकली जो गवर्निंग बॉडी है उसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस गवर्नमेंट के चलते हैं। और लास्ट आता है आपका किसी नर्सिंग होम के अंदर आप जो है एक फार्मासिस्ट बन सकते हैं। अगर मैं बात करूं सरकारी की, यानी कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में फार्मासिस्ट बन सकते हैं आप। आप जो है बेसिकली एक तो सेंट्रल लेवल हॉस्पिटल फार्मासिस्ट बन सकते हैं और एक जॉब्स आती हैं आपकी स्टेट लेवल फार्मासिस्ट की, ठीक है, जैसे आपका ईएसआईसी हुआ, ठीक है, यूपी एनएचएम हुआ, एमपी एनएचएम हुआ, एम्स की स्टेट वाइज भी आती हैं और सेंट्रल पोस्ट भी आती हैं, सीआरपीएफ हुआ, बीएसएफ हुआ, इसरो फार्मासिस्ट हुआ। इस तरीके के आप जो है बेसिकली वेरियस डिपार्टमेंट्स में गवर्नमेंट सेक्टर में, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो, वहां पर आप फार्मासिस्ट की जॉब कर सकते हैं। अब बात आ जाती है प्राइवेट हॉस्पिटल्स की। आपने नाम सुने होंगे फोर्टिस हॉस्पिटल, नाम सुना होगा मैक्स हेल्थ केयर हॉस्पिटल, नाम सुना होगा अपोलो हॉस्पिटल, या फिर आपने नाम सुना होगा मेदांता। इस तरीके के बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स में, चाहे वो आपके बड़े हॉस्पिटल्स हैं या छोटे हॉस्पिटल्स हैं, नंबर ऑफ बेड्स आपके 500 से ज्यादा है या 500 से कम है, डजंट मैटर, आप इस तरीके के प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर, गैर सरकारी अस्पतालों के अंदर फार्मासिस्ट की जॉब कर सकते हैं। अब बात आ जाती है सेमी गवर्नमेंट की। तो सेमी गवर्नमेंट में आपने नाम सुना होगा धनवंतरी अस्पतालें होते हैं कुछ, है ना, और एक मोबाइल यूनिट आती है हमारी, ठीक है, मोबाइल फार्मेसी कह लो आप। तो इसके अंदर भी बेसिकली आप जो है फार्मासिस्ट की जॉब कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हम नर्सिंग होम की बात करें तो आपके जो है बेसिकली शहरों में, गांव गलियारों में जो है बेसिकली छोटे-छोटे अस्पताल होते हैं, जनरल नर्सिंग होम्स होते हैं, उसके अंदर भी आप जो है एक फार्मासिस्ट की जॉब कर सकते हैं। तो D Pharma करने के बाद फार्मासिस्ट में आपके ये सारे डिपार्टमेंट्स हैं, ये सारी फील्ड्स हैं जिसके अंदर आप अपना करियर सेट कर सकते हैं, अपना गोल सेट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, जो कि है आपका बिजनेस। अब बिजनेस में आप जो है बेसिकली एक तो आप अपना बिजनेस कर सकते हैं एक फार्मेसी स्टोर का, जिसे हम सरल भाषा में कहें तो हम जो है उसे मेडिकल स्टोर कहते हैं, ठीक है। और मेडिकल स्टोर के अलावा आप जो है अपनी एक मैन्युफैक्चरिंग भी कर सकते हैं, मतलब जहां पर दवाइयों को बनाया जाता है। अब अगर हम फार्मेसी यानी कि मेडिकल स्टोर की बात करें तो आप होलसेल शॉप खोल सकते हैं, आप एक रिटेल शॉप खोल सकते हैं और आप इन दोनों का कंबाइंड एक शॉप भी खोल सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से फार्मेसी स्टोर में जो है बेसिकली आप जो है एक बिजनेस कर सकते हैं ड्रग डिस्ट्रीब्यूटरशिप का। किसका? ड्रग डिस्ट्रीब्यूटरशिप का। आपने देखा होगा कि आपके जो है बेसिकली जो होलसेलर्स होते हैं उनके पास किसी पर्टिकुलर कंपनी का एक जो है स्टॉक होता है, कोई जो है इंटास का ले लेता है, ठीक है, कोई आपका जो है ग्लेनमार्क का ले लेता है, ठीक है, कोई किसी के पास जो है बेसिकली सन फार्मा का होता है, है ना। तो इस तरीके से आप जो है पर्टिकुलर एरिया वाइज, चाहे डिस्ट्रिक्ट वाइज या स्टेट वाइज या ठीक है बेसिकली पूरा हाफ कंट्री, इस तरीके से region north east west south, इस तरीके से रीजन्स होते हैं, उसमें आप जो है डिस्ट्रीब्यूटरशिप करते हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें मैन्युफैक्चरिंग की, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो वहाँ पर आप जो है बेसिकली प्रोडक्शन कर सकते हैं जहाँ पर दवाइयों को बनाया जाता है, चाहे वो टैबलेट्स हो या वो हमारे सिरप्स हो, और वहाँ पर आप उनकी मैन्युफैक्चरिंग, उनकी पैकेजिंग करते हैं, ठीक है, ठीक है। तो ये आप जो है बेसिकली बिजनेस कर सकते हैं D Pharma करने के बाद। दोनों के लिए ही आपको लाइसेंस की रिक्वायरमेंट्स होती हैं जो कि पीसीआई के द्वारा आपको मिलते हैं। मैन्युफैक्चरिंग के लिए आपको गवर्नमेंट से लाइसेंस मिलता है, ठीक है। आगे चलते हैं, अब बात कर लेते हैं कॉर्पोरेट सेक्टर की कि कॉर्पोरेट सेक्टर में किस तरीके की जॉब कर सकते हैं। आपने नाम सुना होगा एक डेटा एनालिस्ट का, ठीक है। बहुत सी हमारी फार्मेसी की कंपनियाँ ऐसी होती हैं, ठीक है, जो कि कॉर्पोरेट सेक्टर में आती हैं, जहाँ पर आपको एक डेटा मेंटेन करना होता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर हम बात करें मेडिकल कोडिंग होती है हमारी, मेडिकल राइटिंग, ठीक है, तो आप जो है बेसिकली अपने इंडिया में बैठे बैठे दूसरी कंट्रीज के लिए काम कर देते हैं, उनके जो प्रिस्क्रिप्शंस होते हैं डॉक्टर्स के, उनका पूरा डेटा मेंटेन कर देते हैं। आप जो है बेसिकली D Pharma करने के बाद क्लिनिकल ट्रायल्स में जा सकते हैं, वहाँ पे असिस्ट कर सकते हैं सीनियर फार्मासिस्ट को, साइंटिस्टों को। इसी तरीके से क्लिनिकल रिसर्च में भी जाया जा सकता है और साथ ही साथ फार्माकोविजिलेंस में भी जा सकते हैं, जहाँ पर जो आपके एडवर्स ड्रग रिएक्शंस होते हैं उनको रिपोर्ट करने के जो सेंटर्स होते हैं वहाँ पर भी आप जो है बेसिकली असिस्ट कर सकते हैं सीनियर फार्मासिस्ट को। तो कॉर्पोरेट सेक्टर में इन चार फील्ड्स में आप जॉब कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें इंडस्ट्री की, तो इंडस्ट्री के अंदर आप जो है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में जॉब कर सकते हैं, जहाँ पर दवाइयों को बनाया जाता है। आप मैन्युफैक्चरिंग में, जहाँ पर आपकी दवाइयों को बनाने के साथ साथ जो है उनको पैकिंग भी की जाती है उनकी, उसमें आप जॉब कर सकते हैं। इंडस्ट्री के अंदर आप क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट में, जहाँ पे दवाइयों की टेस्टिंग की जाती है, ठीक है, आप जो है बेसिकली मार्केटिंग लाइन में भी जा सकते हैं, जहाँ पे आप जो है एमआर यानी कि मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव या फिर बीडी बिजनेस डेवलपर के तौर पे आप जो है कंपनी के प्रोडक्ट्स का प्रमोशन करते हैं, उसमें भी आप जॉब कर सकते हैं। तो ये आपके इंडस्ट्री के ऑप्शंस हैं D Pharma करने के बाद, जो आप अपना करियर सेट कर सकते हैं, गोल बना सकते हैं। अब अगर हम बात करें बेसिकली, अब बात करते हैं हायर एजुकेशन की कि सर मैं तो D Pharma करने के बाद आगे और पढ़ना चाहता या पढ़ना चाहती हूं, मेरा पढ़ाई में मन लग रहा है और मुझे हायर एजुकेशन लेनी है, मुझे डिग्रीज लेनी है अपनी फार्मेसी की। तो आप D Pharma करने के बाद बी फार्मा में एडमिशन ले सकते हैं, जो आपको सेकेंड ईयर में एंट्री देगा, यानी कि आपकी एक तरीके से लेटरल एंट्री हो जाएगी। क्या हो जाएगी? लेटरल एंट्री होगी आपकी बी फार्मा के अंदर, जो कि आपको तीन साल का कोर्स पड़ेगा, थ्री इयर्स का आपको ये कोर्स पड़ेगा। इसके अलावा आप जो है बेसिकली आगे और पढ़ना चाहते हैं तो आप या तो कर सकते हैं एम फार्मा, ठीक है, चाहे सूटिक्स में करें, केमिस्ट्री में करें, कोग्नोसी में करें या कोलॉजी में करें या माइक्रोबायोलॉजी में करें, एटसेट्रा। बहुत सारी फील्ड्स हैं एम फार्मा की, मास्टर ऑफ फार्मेसी की। और साथ ही साथ आप जो है फार्मा एमबीए भी कर सकते हैं, फार्मा का एमबीए भी आ गया है तो बी फार्म कंप्लीट करने के बाद आप या तो एम फार्म कर सकते हैं या फार्म एमबीए कर सकते हैं। और साथ ही साथ आप अगर इनमें से हायर एजुकेशन में और ज्यादा कुछ नहीं लेना चाहते ना, बी फार्मा करना और एम फार्मा, फार्मा एमबीए तो बहुत दूर की बात है, तो आप कुछ सर्टिफिकेशन कोर्सेज कर सकते हैं। छह छह एक एक साल के, छह छह महीने के, एक एक साल के, दो दो साल के कुछ सर्टिफिकेशन कोर्सेज चलते हैं, जैसे विजिलेंस के चलते हैं, फार्माकोविजिलेंस के, तो आप जो है बेसिकली इनमें अपने सर्टिफिकेशन कोर्सेज कर सकते हैं। तो ये आपके लिए हायर एजुकेशन के आपके ऑप्शंस बनते हैं करियर के लिए, जो आप अपना करियर आगे बना सकते हैं। अब आगे बात कर लेते हैं अकेडमिक्स की। तो जब आप बेसिकली एम फार्मा कर लेते हैं या फार्म एमबीए कर लेते हैं, ठीक है, आपने अगर एम फार्मा कर लिया है, आपने अगर फार्मा एमबीए कर लिया है तो इंडस्ट्रीज में जाके आप मैनेजिंग पोस्ट पे काम कर सकते हैं। आपने अगर एम फार्मा कर लिया है तो अकेडमिक्स में आप जो है बेसिकली असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं, ठीक है। आप जो है बेसिकली अगर बी फार्मा के बाद जॉब करना चाहते हैं तो आप एक लेक्चरर बन सकते हैं कॉलेजेस में, जहां पर आप D pharma पढ़ा सकते हैं। आप अगर असिस्टेंट प्रोफेसर हैं तो आप जो है बी फार्मा पढ़ा सकते हैं और तीन साल के एक्सपीरियंस के बाद, पांच साल के एक्सपीरियंस के बाद आप जो है एम फार्मा को भी पढ़ा सकते हैं। आप अगर एम फार्म कंप्लीट हो गया है, सात साल के बाद आप वहां पर एसोसिएट प्रोफेसर बन सकते हैं, या आपने पीएचडी कंप्लीट कर ली इसके बाद एम फार्म करने के बाद, तो आप डायरेक्टली जो है बेसिकली आप जो है सीधा एसोसिएट प्रोफेसर बनते हैं, ठीक है। और पंद्रह साल के एक्सपीरियंस के बाद आप प्रोफेसर डॉक्टर कहलाते हैं। तो ये आपके बेसिकली करियर ऑप्शंस हैं, स्कोप्स हैं D pharma कंप्लीट करने के बाद, जहां पर आप अपना करियर, अपना गोल सेट कर सकते हैं। तो ये बेसिकली पूरा दायरा है D pharma करने के बाद, जहां पे एक बच्चा अपने आप को फोकस कर सकता है कि वो किस फील्ड में जाना चाहता है, आगे पढ़ाई करनी है, जॉब करनी है तो वो फार्मासिस्ट की करेगा, सरकारी या गैर सरकारी की, और इंडस्ट्री में जाना है तो कौन से डिपार्टमेंट में जाना है, और अगर आपको जो है कॉर्पोरेट सेक्टर में जाना है तो कौन से डिपार्टमेंट में, ठीक है। तो ये सब हमारे करियर ऑप्शंस हैं D pharma करने के बाद। आप D pharma फर्स्ट ईयर में है या D pharma सेकेंड ईयर में है, डाउनलोड कीजिए pharmacy India mobile app from the Google Play Store, उसमें रजिस्ट्रेशन कीजिए। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप हार्ड कॉपी में नोट्स ले सकते हैं, यानी कि स्टडी मटेरियल, और साथ ही साथ आप मॉडल पेपर ले सकते हैं, चाहे D pharma फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर के। और मॉडल पेपर्स की स्पेशलिटी ये है कि ये आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में सॉल्व्ड मॉडल पेपर्स मिलेंगे। फर्स्ट ईयर में पांच सब्जेक्ट हैं, पांच मॉड्यूल्स का सेट मिलेगा, जिसमें हर एक मॉड्यूल के अंदर आपको जो है तीन सेट मिलेंगे पेपर्स के, जिनको सॉल्व्ड किया गया है हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेजेस में। सेम आपके D pharma सेकेंड ईयर में सॉल्व किए गए हैं हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेजेस में ही। वहां पर छह सब्जेक्ट्स हैं तो आपको छह सेट का मॉड्यूल मिलेगा। साथ ही साथ आप ऐप के अंदर सर्च करते हैं D pharma फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर, तो वहां पे आपको टॉपिक वाइज नोट्स मिल जाएंगे पीसीआई के लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग, वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे बायलिंगुअल लैंग्वेजेस में, चैप्टर वाइज मॉडल पेपर्स आपको मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर के पेपर्स मिल जाएंगे आपको यूनिवर्सिटी या फिर पर्टिकुलर बोर्ड्स के, हर स्टेट के जो बोर्ड्स हैं उनके, और इसकी वैलिडिटी आपकी एक साल तक रहने वाली है। और साथ ही साथ आपको exit exam के रिगार्ड में भी गाइडेंस मिलेगा। इसी तरीके से आप हमें हमारे वेरियस प्लेटफॉर्म्स पे फॉलो कर सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए Pharmacy India Live YouTube channel, इसके माध्यम से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और इसी तरीके की अमेजिंग वीडियोस देख सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारा व्हाट्सएप नंबर nine three eight nine five one six three zero six इसको सेव कीजिए। सेव करने के बाद डीपी इंडिया कैपिटल लेटर्स में टाइप करके भेज दीजिए, आप तक लेटेस्ट D pharma अपडेट्स पहुंचते रहेंगे। साथ ही साथ आपको exit exam के संबंध में हर एक जानकारी यहां पर मिलती रहेगी। इसी तरीके से आप हमारे टेलीग्राम चैनल के थ्रू हमें जुड़ सकते हैं। स्कैन कीजिए क्यूआर कोड को, इसके माध्यम से आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे exit exam के भी और D pharma के भी। और इन सभी प्लेटफॉर्म्स के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, उनके माध्यम से भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और हमारी ऑफिशियल वेबसाइट pharmacyindia.co.in उसको भी फॉलो कीजिए, वहां पे भी लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। इसी तरीके की मोर अमेजिंग वीडियोस के लिए बने रहिए Pharmacy India Live के साथ।